Assalamualaikum, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं प्यारे प्यारे व्यूअर्स? सो, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ टेस्टी और यम्मी इंस्टेंट aam ka achar. ये बनाएंगे हम बहुत ही यूनिक स्टाइल में। इस अचार को हम कुचले के नाम से भी जानते हैं। तो आज हम बनाएंगे aam ka kuchla in my style. तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया है। तो मैंने लिए हैं यहाँ पर दो किलो कच्चे आम, जिसे मैंने लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया है। आप इस रेसिपी को ग्रेट कर कर भी बना सकते हैं। सो, सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे हम वन टीस्पून नमक, one teaspoon red chilli powder, one teaspoon भरकर ऐड करेंगे हल्दी पाउडर और one and half teaspoon add कर देंगे हम इसमें अजवाइन और वन फोर टी स्पून ऐड कर देंगे हम इसमें नाइजेला सीड्स, जिसे हम कलौंजी या मगरेल के नाम से भी जानते हैं। कर देंगे इन सभी को मिक्स और दो घंटे के लिए इसको रख देंगे। अगर आप इस अचार को बनाना चाह रहे हैं अगले दिन तो आप इसे इन सभी मसालों को ऐड करके ओवरनाइट भी रख सकते हैं। इससे नमक ऐड कर नमक ऐड किया है तो नमक ऐड करने की वजह से आम अपना पानी बहुत सारा रिलीज़ कर देता है।
इसमें हमने
तो मेरे पास टाइम कम है, मैं इसे दो घंटे के लिए ढक कर रख देती हूँ। तब तक चलते हैं हम इसके दूसरे मसाले की तरफ जो हम इसमें ऐड करेंगे। तो मैंने लिया है यहाँ पर एक तवा, तवे पर ले रही हूँ मैं टू टीस्पून साबुत धनिया और टू टीस्पून मैं इस पर सौंफ लूँगी। याद रखिएगा हमने सिर्फ धनिया और सौंफ की क्वांटिटी ही दो किलो आम के हिसाब से दो दो चम्मच रखी है। अगर आप कम आम कम या ज़्यादा ले रहे हैं तो आप अपने हिसाब से मसालों की क्वांटिटी ले सकते हैं। अब हम लेंगे इसमें हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम मेथी और वन टीस्पून भर के सरसों और इन सभी को ड्राई रोस्ट करेंगे। इन सभी मसालों को हमें जलाना नहीं है, इस बात को आपको याद रखना है। हल्का सा इनका कलर चेंज होते ही हमें इसे तवे से उतार लेना है और मिक्सचर में इसको ठंडा होने पर ग्राइंड कर लेना है। तो ये aam ka achar बनाना बहुत ही आसान है और आपको इसे दस से बारह दिन धूप में सुखाने की भी ज़रूरत नहीं है। बहुत ही इंस्टेंट और झटपट रेसिपी है। तो देखिए दो घंटे हो चुके हैं और मैं इसको चेक कर रही हूँ। तो ये देखिए मसाला जो है और जो आम है उसने पानी को बहुत अच्छे से रिलीज़ कर दिया है और मसालों ने भी अपना कलर देखिए कितना अमेजिंग कलर आ चुका है इस अचार में। अब ऐड कर देंगे इसमें ग्राइंड किया हुआ मसाला जो हमने रोस्ट किया था और ऐड इन सभी को कर देंगे अच्छे से मिक्स। आम के अचार में जो अच्छा लाइफ लॉन्ग चलाने के लिए इसे जो होता है वो है सरसों का तेल। और सरसों के तेल को मैं एक अलग तरीके से इसमें ऐड करूँगी, वो भी मैं आपको बताऊँगी। तो एक पीस रह चुका है मेरे से कटिंग होना, तो मैं इसमें कट करके इसमें ऐड कर दूँगी। तो सरसों के तेल को पकाया है मैंने खूब तेज़ आंच में और पकाने के बाद ठंडा होने के बाद मैं इस अचार में ऐड करूँगी। आप जब भी कोई अचार बनाएं तो सरसों के तेल को पकाकर इसमें ऐड करें तो आप देखेंगे कि आपका अचार बहुत लंबे समय तक चलेगा। इस बात को आपको याद रखना है। तो यहाँ पर ले रही हूँ मैं सरसों का तेल, जिसे मैंने बहुत अच्छे से पका लिया था और ठंडा होने पर मैं इसमें ऐड करूँगी।
और फिर हम लास्ट में इसमें कुछ अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए सौंफ और कलौंजी को ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे, दो तीन दिन के लिए इसको रखेंगे धूप में और अचार हमारा बनकर तैयार है। एक बात आपको ज़रूर इसमें याद रखनी है कि आपको अचार को, आपको तेल को एक तो पकाकर इसमें ऐड करना है और यूज़ करना है सिर्फ मस्टर्ड ऑयल का, यानी सरसों के तेल का। और सेकंड स्टेप आपको जो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है वो ये कि तेल आपका खूब सारा इसमें डला हो, जो अचार आपका इसमें बिल्कुल अच्छी तरह डिप हो जाए। तो लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम सौंफ और हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम कलौंजी, क्योंकि कलौंजी हमने स्टार्टिंग में भी ऐड करी थी। और इसको कर देंगे अच्छे से मिक्स। इससे जब हम इसको कच्चा ही इसमें ऐड करते हैं बिना रोस्ट किए हुए तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इस अचार में। और I hope आप जब इस अचार को अपनी फैमिली मेम्बर्स के सामने रखेंगे, सर्व करेंगे, तो उन्हें ये अचार ज़रूर पसंद आएगा और वो आपसे इसकी रेसिपी ज़रूर पूछ कर जाएंगे। तो जब भी वो आपसे इस रेसिपी को पूछे तो मेरे चैनल का लिंक देना बिल्कुल मत भूलिएगा।